लोगों का कहना होता है कि प्यार के बिना ज़िंदगी नहीं कटती और प्यार एक ऐसी चीज़ होती है जिसके सहारे आपकी ज़िंदगी बड़ी आसानी से कट जाएगी। लेकिन आज का समय जो चल रहा है, इसमें लोगों को जीवन में कई बार प्यार होता है। आज इससे, कल उससे, हर रोज प्यार का चेहरा बदलता रहता है। ऐसा ही आज की कहानी में होता है। एक महिला एक साथ कई कई लोगों से प्यार करती है और उस प्यार के चलते वो दे दे देती है अपनी जान। अगर आपको इस घटना को पूरा जानना है तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने एक ऐसी महिला की कहानी जिसको जीवन में बहुत बार प्यार होता है। वो महिला जिसका नाम होता है सीता, उसके पति का नाम होता है सचिन। उस महिला का जो पति होता है वो एक आर्मी ऑफिसर होता है। आर्मी ऑफिसर अक्सर अपनी ड्यूटी पर रहता है, लेकिन वो जो महिला होती है सीता, वो अपने घर पर रहती है। और जब वो घर पर रहती थी तो उसके हस्बैंड का समय जो उसको नहीं मिलता था और उस खाली समय को वो बिताने के लिए अपने लिए एक कोई सच्चा प्यार तलाशती रहती है। और वही सच्चा प्यार मिलता है उसको पड़ोस में ही एक लड़का जिससे उसको प्यार हो जाता है। वो भी बार बार वादे रखती है उससे और कहती है कि मुझे सच्चा प्यार तुमसे है। अब वो दोनों एक दूसरे को डेट करते हैं, एक दूसरे के साथ घूमते हैं, फिरते हैं और जो भी खाली समय होता था, सीता सारा खाली समय अपने उस दोस्त के साथ बिताती थी जो कि एक ये गाड़ियाँ होती हैं, कार को ठीक करने वाला, यानी कार ठीक करने वाला मैकेनिक होता है, जिससे उस महिला को सच्चा प्यार हो जाता है। अब लगातार उसके साथ दो से तीन साल तक रिलेशनशिप में रहने के बाद अब उसका प्यार वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अब उसको एक नए प्यार की तलाश हो जाती है। जब उस महिला को नए प्यार की तलाश होती है तो यही बात जो वो गाड़ियाँ ठीक करता है, कार ठीक करता है, उस मैकेनिक को पता चलती है कि उसकी जो लवर है, महबूबा है, उसको अब एक नए प्यार की तलाश है। वो उससे बैठकर बातें करता है तो वो महिला कहती है कि अब मुझे तुमसे प्यार नहीं है, मुझे अब अपने लिए एक नया प्यार चाहिए। और जैसे ही उसको पता चलता है कि ये एक दूसरे बिजनेसमैन को डेट कर रही है, उसके साथ रहना चाहती है, तो वो उससे कहता है कि अब तक हमारा प्यार जो था वो ठीक है, लेकिन अब एक बार, एक लास्ट बार तुम मेरे साथ रहो, हम साथ में समय बिताते हैं और कुछ समय हम लोग साथ में रहेंगे। तो वो महिला तैयार हो जाती है और वो महिला जब उसके पास आती है तो वो रात को साथ में रहते हैं, शराब पीते हैं बैठकर और शराब पीने के बाद अब वो उसको अपने साथ गाड़ी में लॉन्ग ड्राइव के लिए ले जाता है। उस कार में बैठकर वो बातें करते हैं, फिर एक लॉन्ग ड्राइव पर जाकर शहर से कहीं दूरी पर उस महिला के साथ वो बातचीत जब करता है तो उन दोनों में लड़ाइयाँ होने लगती हैं और वो उससे बस एक ही बात कहता है कि मैंने तुमसे सच्चा प्यार किया है, तुम अब मुझे नहीं छोड़ सकती। लेकिन वो महिला बार बार ये कहती है कि अब मेरा इंटरेस्ट तुम में ख़त्म हो गया है, मुझे तो एक नए साथी की तलाश है। उस लड़के को इतना गुस्सा आता है कि उसका गला घोंटकर वो वहीं पर उसकी जान ले लेता है और वहीं से वो फरार हो जाता है। जब वो वहाँ से फरार होता है, उसका पति सचिन अपनी पत्नी को सीता को जब कॉल करता है और कॉल पिक नहीं होता तो वो अपने घर वालों को कॉल करता है और घर वाले जब उसके कमरे पर जाते हैं तो वहाँ पर सीता नहीं मिलती है। सीता की मिसिंग कंप्लेंट लिखाई जाती है, तभी वो महि, एक महिला की डेड बॉडी एक गाड़ी में मिलती है तो पुलिस वाले उसको अपने कब्जे में लेकर उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजते हैं और उसकी शिनाख्त जब उसके घर वालों से कराते हैं तो वो पहचान जाते हैं कि हाँ ये तो हमारी सीता ही है। फिर अब वो कहते हैं कि हमारी सीता को किसने मारा है, हमें इसका जल्द से जल्द खुलासा चाहिए। तो पुलिस उस महिला की कॉल डिटेल निकलवाती है, फ़ोन की जो कॉल्स है उसकी सीडीआर निकलवाती है। तो वहाँ पर जो सबसे लास्ट कॉल, जो सबसे लास्ट बार उससे बात हुई थी, वो कार मैकेनिक जो था उसी से बात हुई थी। उसकी लाइव लोकेशन को देखा जाता है कि अब फ़िलहाल वो कहाँ पर है और उसी फ़ोन से उसको बहुत आसानी से ट्रेस कर लिया जाता है। जब उसे बुलाया जाता है और उससे पूछताछ की जाती है तो वो सारी बात का खुलासा करता है। वो बताता है कि पहले तो इसको इसके पति से प्यार हुआ, लेकिन फिर इसके पति से इसका मन भरा तो अब इसे मुझसे प्यार हो गया था और अब इसका मुझसे मन भरा तो अब एक ये बिजनेसमैन से प्यार करने लगी थी और इसने मुझे साफ साफ धमकी दी थी कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, मुझे अब एक नए सच्चे प्यार की तलाश है। और इसी में मुझे गुस्सा आ जाता है क्योंकि मैंने अपना सब कुछ इस पर बर्बाद कर दिया था। पुलिस उसके बयान लेती है और उसके खिलाफ मामला दर्ज कर देती है। ये एक ऐसी सच्ची घटना हमारे सामने आई जिसने एक महिला का तीन बार प्यार शो किया, तीन बार उसने प्यार किया तीन अलग अलग लोगों से और उनमें से ही एक ने उसकी जान ले ली। आप क्या कहना चाहेंगे ऐसे प्यार के बारे में? क्या उसका सच्चा प्यार था? क्या प्यार दो दिन में बदलता है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और ऐसा प्यार के नाम पर किसी की ज़िंदगी बर्बाद ना करें। अपने आप को सचेत रखें, सतर्क रहें, क्राइम का शिकार होने से बचें और क्राइम को करने से बचें, क्योंकि प्यार का सिर्फ नाम दिया गया है। आज लोगों में वासना भरी पड़ी है और जिसकी पूर्ति करने के लिए वो लोग हर रोज नया साथी बदलते हैं। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और ऐसा किसी के साथ ना हो इसके लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। देखते रहिए तब तक हमारी क्राइम रिपोर्ट।
मेरा इन वीडियोस को लाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य होता है कि हमारे देश में जो ये प्यार के नाम पर ये ड्रामा चल रहा है, इसको आप ड्रामा ही कह सकते हो, जो आज किसी और से कल किसी और से ये जो ड्रामा चल रहा है इसको ख़त्म किया जा सके, क्योंकि ज़्यादातर जो क्राइम का जन्म होता है वो ऐसी ही घटनाओं से होता है। अब इस प्यार के चक्कर में वो जो कार मैकेनिक था उसकी ज़िंदगी बर्बाद है, वो जेल में रहेगा और साथ में ही वो जो सीता जिसको बार बार प्यार हो रहा था वो इस दुनिया से ही अलविदा कर गई। बहुत जल्द फिर मिलती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।